नमस्कार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोसों सबसे पहले आपको बता दें कि आज का यह विडियो आप शबी के लिए बहुत यदा महत पुन और बहुत यदा खाश रहने वाली है जिए दोसों हम आप शबी को बता दें कि अगर आप भी अपने आपको विवाले होगा। जो कि दोसों वीडियो में हम बादे वाले हैं। यकीन निए वरी से जो लाव आपको प्राप्त होगा, दोसों आप भूले नहीं शमाएंगे। जी जै दोस्तों। उच्छ पिताता हैं। दोस्तों वीडियो को एक लाइक ज़रू करें और कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से लेख दें जय हनुमान महावली हनुमान जी का शिम अश्यरबात आपको प्रात होगा हम आप शिभी को बिदा दें कि आज के इस दौर को तो आप देखी रहे होंगे कि इस प्रकार लोग पे सब्सक्राइश में किर्तेमान बन चुका है जे दोसों और पेशे हर लोग के अरजरूत भी पूरी होती है जे दोसों तो सो हर इंशान चाहता है कि हमारी जुनकाल में हमें पेशा मिले उतना नहीं जितना हमारे घर परिवार चल जाए जिनसे हम अपने जुनकाल को अच्छ सही रास्ता अपनाते हैं दोस्तों बहूं अप्शिप्च को नकल ही जाता है विड्यो आप की जुनकाल के लिए बहुती Bड़ा मुल मंत्र tekrar रामवसाब्न होने वाली है दोस्तों आप इन्ने अंते दर देखेगा, आपको जीवन के जीने का एक नया श्रुत मिलेगा और जो जानकारे आपको इस वीडियो में हम देंगे दोस्तों, गैरेंटी है कि पूरी यूट्यूब पर एक शी जानकारे आपको कभी नहीं मिलेगा जे दोस्तों तो दोस्तों सारी बातें आप द्यान से सुनिएगा तो ऐसे दोस्तों बात करते हैं शुरुआत करते हैं कि बहुत ही महत्पून ग्यान से बहुत ही महत्पून विचार से जो कि दोस्तों आप शिबी के जिनकाल में आपको याद रखने चाहिए कि दोस्तों हमारे जुनकाल में बहुत सी परकार की गटनाई होती रहती है कभी कबार हमारे जुनकाल में जो गटनाई होती है हमें पता भी नहीं चलता है कि इस समश्याओं का क्या शमाधान है लेकिन दोस्तों हम आप शीकू बता दें कि बहुत शारी शमयश्याओं का एक ही शमाधान होता है जो कि हम समझ नहीं बाते हैं तो दोस्तों यहीं बाते हैं जो कि आपके जुनकाग में बहुत शारी शमयश्याओं का शमाधान आपको देगा तो दोस्तों इस बातों को आप बहुत ज़्यादा ध्यांशी और मन लगा कर शुने कि दूसों एक निर्धन व्यक्ति था वह शर्षों के तेल का दीपक जलाकर नित गली में रख देता था चुकि गली अंधिरी थी इश्रिय वहांशी गुजरने वाले रहागीरों को बहुत ही लाप मिलता था निकट रहने वाला एक धनवान व्यक्ति प्रति दिन भ निम्न श्रेनी और निर्धन को उची सेरुनी की शुर्धा प्रदान की गई ज्यादोसों धनपति को यह मराज का यह न्याय ठीक नहीं लगा और उन्होंने यह मराज शे इस संधर्व में प्रश्ण किया तो यह मराज बोले पुन्य की महता धन शे नहीं कारी की उप्योग जिता शन्हित भावना के अधार पर होती है मंदिर तो पहले शही प्रकाश जिता उस व्यक्ति ने एशे अस्थान पर परकाश पहलाया जिससे हजारों जरुत मंदों तक परकाश पहुंचा और शी वजाशी वह ज्यादा पुन्य का अधिकारी बना जियां दोसों तो दोस दोसों एक लाइक जरू करें और इनके लिए कमेंड बॉक्स में लिख दें जैश्रीकिष्णा राधी राधी तो आई दोस्तों सके शाथ बात करते हैं कि आपको कड़ोड़ पती बनने के लिए या पिर अपने जियुनकाल में प्रयाप धन अर्जुत करने के लिए कौन-क कट भरा चल रहा है जितना अपने धन कमाये थे दोस्तों वह भी यश में खर्च होता जा रहा है और धनाना की शंभावना आप जुनकाल में बहुत ही कम दिखाए दे रहे हैं लेकिन दोस्तों आप शिवी को बता दें कि आप यश में माईश बिलकुल ना होएं कि दोस्तो कोई नहीं होता उसका उपर वाला अवश होता है जे दोस्तों हम आप शिवी को बता दें कि आप शिवी के कुण्डली में महालक्षमी योग और धन योग का निर्मान हो चुका है जिनसे कि दोस्तों आप शिवी की जुनकाल में धन से जुड़ी शिवी परकार की शमश्या करना पड़ा लेकिन दोस्तों उनमें से कुछ एसे भी घठना है जो कि आपको पूरी तरह जग जोर के रख दिया है जे दोस्तों हम आप शुकुर बता दी कि पिछले कई वर्षों से आप लगातार मेहनत करते आ यहां रहें लगी तक आपको अच्छी तरह से नहीं मिल पाया है इसाद आपके कुछ गलतियां होती है जो कि आपको अपने कारिभार को चीटरी तरी के से समाल पाएंगे और बहुत ही अच्छी दिसा में लेकर जावी पाएंगे ज़े दोसों शबसे पहले दोसों माप शेटर में कारी करते हैं अगर आपको उनमें शपलता की प्राप्ती नहीं हो रही है तो दोसों सबसे पहले आपको हाड़ वर्क के शाथ कारियों के तह तक ज दोसों इस प्रीशे नहीं है जो कि आपके कार होने नहीं देरा इस परकार के दोस्वों आपको प्रशन आपने कारियों में करें तो दोस्वों आपको जरूर्वी शमाधान पराप्त होगा जोति शात में कहा गया है कि दोस्तों जोबी व्यक्ति अपने जुनकाल में इन उपायों को करता है इन बातों का ध्यान रखता है दोस्तों उनके जुनकाल में कभी गरीबी आता ही नहीं जियां दोस्तों हमेशा इश्वर उनके शाथ रहते हैं इश्वर उनकी मनकामनाई को पूरी करने के लिए उनके हाथों में हाथ रखते हैं दोस्तों हम आपशी को बता दें कि शबसे पहला जो कार है आपको अपने जोनकाल में देनिक दिंचिर्या में करना है किए दोस्तों बहुत सब्सक्राइब लोग एशा कारी करते हैं और उन्हें अच्छा परिणा भी मिला है तो दोस्तों आप भी अपने जुनकाल में आज यही इनकारियों को गरें अगर आपके घर में तुल्शी का पोदा हो तो दोस्तों परती दिन शुभा शाम घी का दीपक आप उस पर जरूर जलाए जहें दोस्तों इस बात का ध्यान रखें अगर नहीं भी हो तो दोस्तों इन्हें घर में लगाएं और घी का दीपक जलाएं और दोस्तों साथ ही शुकरवार और सुनिवार के दिन लक्ष्वी नरायन मंद्री में जाग शफेद रिंगे आपको इभी पिठाई चड़ा सकते हैं इसको परांद दोस्तों तिसरा चीज है पीली कोड़ी को देवी माता का परतिक माना जाता है कुछ सफेद कोड़ियों को केशर या फिर हल्दी के घोल में भीगो कर उसे लाल कपड़े में बांध कर घर में इस्तित तिजोरी है या फिर घर में वह जगा जहां पर आप केशे कभी कभी रखते थे या फिर रखते हैं वहां पर रख दें नारियल विदी विधान से पुजा कर उसे चम के लिए लाल कपड़ी में लपिट कर वहां पर रख दें जे दोस्तों चौता चीज है शंक शमुद्र मन्थन के शमय प्राप्त हुआ अनमोल रत्नों में शे एक है जे दोस्तों लक्षमी के शात उत्पन होने के कारण शे लक्षमी ब्राता भी का चाता है यह कारण है कि जिस घर में शंक होता है वहां शमुद्री और ब्रिदी अवशी होता है मालक्षमी का वाश वहां पर जरू होता है तो दोसों घर में आप एक ना एक शंक अवशी रखें इसको प्रति शनिवार को पीपल को भी जल चढ़ाना चाहिए और उसकी फूजा भी करने चाहिए इसी भी दोसों धन्शनमिर्दी में बड़ोत्य होती है और घर की जो आर्थिक तंग्या होती हुआ इनसे खत्म होती है तो दोसों आपको अपनी जुनकाल में इन बातों के द्यान रखना है इसको प्रांदी दोसों घर में हिशान कौन में हमेशा खाली रखें होश रखें तो वहाँ पर दोसों जल भरा एक पातर चाहिए चाहे वहाँ जल कलश भी आप रख सकते हैं इसको प्रांदी दोसों आ आपको बांश निर्मित बांशूरी भगवान सरी किष्ण को अब पर यह है अति पिर इस बांशुरी जिस गर में रखी जाती है वहां की लोगों में प्रश्पर प्रेम तो बनना ही रहता है शाथ ही शाथ शुक्र समिर्दी भी बनी रहती है तो दोसों आप अपनी जुनकाल में पिछले से में बुरी शंकर समय आपके जुनकाल में चल रही थी दोसों वे शबी खत्मों की और खासकर दोसों आर्थिक तंगी आहिंश आपकी जुद्दूर होगी और दोसों आप शुब की बरत्र होगी योग के हैं तो आने वाले शुमि में आप एक अच्छी इंसा करें के लिए आप मारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें वीडियो को लाइक शेर करना ना भूलें धन्यवाद